आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं अडानी पावर स्टॉक के बारे में। इस एपिसोड को आगे ले जाएं इससे पहले कि आपने TELEGRAM को ज्वाइन कर लिया है, जहां प्रीमियम कंटेंट आपको फ्री में मिलते हैं। और आभार आप सभी लोगों का, बहुत सारे लोगों ने कमेंट लिखा कि सर आपकी एक्यूरेसी हमने आज तक ऐसा देखा नहीं, आपने जो लेवल्स दिए सभी लेवल्स एक्यूरेट होते दिखे हैं। तो ये सभी ग्रेस ऑफ गॉड, भगवान का कृपा है, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ, बस जो दिखता है वो मैं आपसे शेयर करता हूँ। यहाँ देखेंगे तो कल इस स्टॉक में अपर सर्किट लगा, लेकिन आज लोअर सर्किट लगा। इसके पीछे के जो न्यूज़ रहे थे वो इसका Q three below the expectation रहा था और एमएससीआई के तरफ से अगेन फ्री फ्लोट को लेकर के न्यूज़ ट्रेंड हुआ था। ये दो कारण रहे थे। अडानी विलमार में भी हमने कुछ न्यूज़ देखे तो उसको आगे कवर करेंगे। और यहाँ देखिए तो इसके जो रिजल्ट रहा था वो बिलो the expectation रहा था, लेकिन यहाँ एक बड़ी खबर दिखी है, Adani power receive NCLT nod for amalgamation of six subsidiary with company. ये एक बड़ी खबर रहेगी शेयर होल्डर के लिए। यहां देखेंगे एमएससीआई के जो फ्री फ्लोट का रिव्यू था उसके बाद अदानी इंटरप्राइजेज 15% के डाउन ट्रेंड में ट्रेड होते हुए दिखा है। और इसके साथ ही अगर आगे देखें तो आप पाएंगे कि इसका जो 96% का प्रॉफिट टैंक होते दिखा था, जिसके कारण ये गिरावट दिखी। हमने प्रॉफिट के गिरने के दो मेजर कारण आपसे कहे थे, जहां अदर इनकम में गिरावट और टैक्स 95% पे किया था, जिसके कारण ये नेट प्रॉफिट में गिरावट दिखा है। लेकिन मैं अगर आपको दिखाऊं तो जाने माने और प्रतिष्ठित कंपनी टाटा पावर का पीई कितना है, 22। अडानी पावर का पी कितना है, 7। बहुत सारे लोग जो टेक्निकल लोग होते हैं वो बोलते हैं अरे मुझे तो कुछ नहीं देखना है, मुझे डेट टू इक्विटी देखना है। तो एक बार चेक करना, debt to equity, Tata power के जो दिखेंगे वो टू is to one के आसपास दिखेंगे, और अगर आप अडानी पावर के देखें तो 1.5 के आसपास का ही दिखता है। तो इस मेजरमेंट से भी अगर आप फंडामेंटली एनालिसिस करें तो आप पाएंगे कि टाटा पावर को अडानी पावर अपबीट कर रहा है। सपोज करते हैं इस समय अगर इस, इस कंपनी के ईपीएस को देखें तो आप पाएंगे कि इसके ईपीएस 26, 27 के आसपास का आता है। अगर नेक्स्ट 2 ईयर के टारगेट को हम लेकर के देखें और 30 के ईपीएस हम सपोज करते हैं कि यहाँ से कंपनी बिल्कुल ग्रोथ नहीं करी और 30 के ईपीएस पर ही ट्रेड होते हुए दिख रही है। अगर इस पी को 20 के पी पे लेते हैं तो नियर अराउंड 600 प्लस तक के लेवल आपको फंडामेंटली इस स्टॉक में इजीली दिखता है। टेक्निकली देखेंगे तो चूंकि रिजल्ट बिलो the expectation भी रहे हैं, चूंकि यहाँ देखें तो स्टॉक 400 से 170 के आसपास ट्रेड हो रहा है, तो ज़्यादा गिरावट नहीं दिखेगा, 150 70 पे कंसोलिडेट दिख सकता है, तो बिल्कुल पैनिक करने की गलती नहीं कर।